ज़रा सोची आप हवाई जहाज में सफर कर रहे हैं और हजारों फीट की उचाई पर आपको यह सुनने को मिले कि जिस प्लेन में आप सफर कर रहे हैं वो हाईजैक हो गया है आपकी क्या हालत होगी या फिर हवा में आपका प्लेन टीक उफ करें उससे पहले ही आपको कोई बोले कि प्लेन हाईजैक होने वाला है तो आप पर क्या गुजरेगी सोचकर ही खौफ आ जाता है मगर कुछ ऐसा ही बाग किया मुंबई के च्छतरपती शिवाजी महराज अंदराश्ट्रे हवाई अट्डे पर हुआ असल में मुंबई से दिली जा रही विस्तारप की फ्लाइट में उस वक्त हरकम मच गया जब यात्री ने प्लेन को हाईजैक करने की बात गही उस शक्स की बात सुनकर सभी यात्रियों के होश फाखता हो गए मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक विस्तारप की फ्लाइट नंबर UK996 की कैबिन क्रू यात्रियों के सीट बैल बातने के लिए कह रही थी इसी तोरान सीट नंबर 27E पर बैठा शक्स फोन पर जोर-जोर से बात कर रहा था मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक घड़ना गुरुवार की है और ये वारदात करीब 6.30 बजे छतरपती शिवाजी महराज अंतराष्टे हवाई अड़े पर हुई मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यादरी फोन पर किसी से कह रहा था कि फ्लाइट एहमदबाद में बोर्ट करेंगी कोई भी परिशानी हो तो मुझे फोन करना हाई जैक की पूरी तयारी है शक्स ने फोन पर ये भी कहा कि सारा एकसेस मेरे पास है कोई चिंता मत करना क्रू मेंबर ने मामले की शिकायर इसके बाद पुलिस से की हलाकि दिल्दी रवाना होने से पहले ही फ्लाइट से पुलिस ने यादरी को गिरफतार कर लिया वैसे आपको बता दें कि यादरी हरियाना गर रहने वाला है और इसकी पहचान रितेश जुनेजा जिसकी उमर 23 साल बताई जा रही है उसके रूप में हुई है मीडिय रिपोर्ट्स के मताबिक यादरी मानसिक रूप से बिमार है 2021 से उसका इलाज चल रहा है फिलाल बुलिस निस मामले में आईपी से की धारत 336 और 505 बटे 2 के तहट मामला दर्च किया है गोर तलब है किस से पहले 9 जून को दिल्ली से मुम्मई जा रही विस्तारा की ही फ्लाइट में बंकी धंकी का मामला भी सामने आया था जब इंद्रागांदी अंतराश्रे एरपोर्ट दिल्ली के सुरक्षा बलो ने विस्तारा एरलाइंस की दिल्ली मुम्मई फलाइट की ग्यादरी को बंकी धंकी की शिकायत के बाद गिरफतार किया था जानकारी के मुताबिक विस्तारा एरलाइंस की दिल्ली से मुमई जाने वाली फलाइट संक्या यूटिन 941 में एक शक्स को बंकर जिक्र करते हुए सुनकर महिला पैसंजर ने फॉरण फलाइट के क्रू मेंबर से शिकायब की थी फलाइट में हंगामा शुरू होने पर CISF के उसकी सूचना दी गई और CISF के अधिकारियों ने आरोपी को फलाइट से उतार लिया था प्योर रिपोर्ट क्राहिम तक करते हैं